Hey guys what's up I hope you are doing well I am Prithvi. So आज हम डिस्कस करेंगे भारत की सबसे ऊँची पर्वत चोटी के बारे में। ज़्यादातर स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न रहता है कि भारत की सबसे ऊँची पर्वत चोटी K2 godwin austen है या Kanchenjunga है या माउंट एवरेस्ट है। इसी कन्फ्यूज़न को जो है आप हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। क्वेश्चन है, हिमालय पर स्थित भारत की सबसे ऊँची पर्वत चोटी कौन है? Option A Mount Everest, option B Mount Makalu, option C Mount Kanchenjunga या option D K two Godwin Austen. Question आसान भी है, मगर अगर डाउट है या अगर कन्फ्यूज़न है तो क्वेश्चन जो है वो टफ भी है। इसका आंसर मैं वीडियो के एंड में दूँगा। तो चलिए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आपको जो रेड रेड लाइन में जो दिख रही है ना, ये जो है हिमालय पर्वत है। हिमालय पर्वत विश्व का पूर्व से पश्चिम की ओर, ध्यान रखना, पूर्व से पश्चिम की ओर फैला हुआ विश्व का सबसे लंबा पर्वत है। ठीक है, मतलब पूर्व से पश्चिम की ओर फैला हुआ विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन है? तो हिमालय है। अगर ऐसा पूछा जाए कि हिमालय जो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, तो एंडीज पर्वत है दक्षिण अफ्रीका में। ओके, हिमालय पर्वत तीन पर्वत श्रेणियों से मिलकर बना हुआ है। सबसे नीचे की जो है इसे कहते हैं हम शिवालिक हिमालय, और जो बीच में आपको डॉट डॉट लाइनें दिख रही है ना, ये है हमारा मध्य हिमालय, और जो ऊपर की जो रेड लाइन है इसे कहते हैं हम बृहद हिमालय या Great Himalaya. ओके, और जो मध्य हिमालय है ना, आपको कट छट कटा छटा हुआ दिखाई देगा, और जो धौलाधार और जो पीर पंजाल है वो मध्य हिमालय में ही स्थित है। और जो आपको रेड लाइनें दिखी, सॉरी जो येलो लाइन लाइन दिख रही है ना गाइस, ये है Trans हिमालय। तो Trans हिमालय और ग्रेट जो हिमालय है हमारा वो अलग अलग है गाइस, मतलब Trans हिमालय अलग है और हिमालय अलग है। Trans हिमालय का निर्माण हिमालय के निर्माण से पहले हो गया था, और Trans हिमालय और हिमालय का जो जो को जो स्पेस अलग करता है उसे हम सच्चर जोन कहते हैं। उसके बारे में डिस्कस करेंगे, बट पहले देख लेते हैं जो Trans हिमालय है वो भी तीन पर्वत श्रृंखलाओं से मिलकर बनता है। पहली जो आपको दिख रही है ना, ये है जास्कर पर्वत श्रृंखला। जास्कर पर्वत श्रृंखला में जो एक दर्रा है जिसे हम सिपकिला दर्रा कहते हैं। तो सिपकिला दर्रे से होकर ही सतलुज नदी नदी भारत में प्रवेश करती है। और दूसरी जो है वो है लद्दाख, लद्दाख पर्वत श्रृंखला। लद्दाख में ही जो है, लद्दाख में जो आपका लेह जो है ना, लेह टूरिस्ट प्लेस है, बहुत फेमस है, और अब जो है एक यूनियन टेरिटरी भी है। तो वो लद्दाख पर्वत श्रृंखला के जस्ट जो सिंधु नदी है उसके तट पर बसा हुआ है। और तीसरी है हम आपकी काराकोरम। लास्ट जो है आपका है क्या है, काराकोरम पर्वत श्रृंखला। काराकोरम को जो है चाइना में फिर जब काराकोरम चाइना में चली जाती है तो वहाँ पर इसको कैलाश पर्वत के नाम से जानते हैं। ओके, तो Trans हिमालय तीन पर्वत श्रृंखलाओं से मिलकर बनता है। कौन कौन? जास्कर, लद्दाख और काराकोरम। हिमालय जो है, हिमालय भी तीन पर्वत श्रृंखलाओं से मिलकर बना है, शिवालिक हिमालय, मध्य हिमालय और वृहद हिमालय।
तो गाइस ये थोड़ी सी मैपिंग, सॉरी थोड़ा सी डिज़ाइनिंग की है मैंने। एक्चुअली मेरी जो पेंटिंग है ना वो ज़्यादा अच्छी नहीं है, उसके लिए सॉरी। आपको जो ये नीचे दिख रहा है ये है गंगा का मैदान, ये जो है गंगा का मैदान है। और आपको ये वाला रीजन है ना, ये हिमालय पर्वत है। ओके, आपके जस्ट मैं माइंड में जो पिक्चर बनी रहा है इसलिए जो मैं इसे ऐसा बता रहा हूँ। तो जो ये हिमालय पर्वत है ना, तो इसी हिमालय पर्वत के आगे जो ये आपको मैदान दिख रहा है इसे कहते हैं हम सच्चर जोन। सच्चर जोन के बाद जो आता है वो आता है आपका ट्रांस हिमालय। ये ट्रांस हिमालय है। तो हिमालय और ट्रांस हिमालय को अलग कौन करता है? तो सच्चर जोन करता है। ये जो एक घाटी है जिसे हम कश्मीर घाटी भी कहते हैं। ओके, तो जो ट्रांस हिमालय और हिमालय जो गाइस क्या है, अलग अलग हैं। ओके, और अब बात करते हैं godwin austen जो K2 है। K2 जो गाइस आपकी वो काराकोरम, ट्रांस हिमालय की जो एक पर्वत श्रृंखला क्या है काराकोरम, यहाँ पर जो है स्थित है। तो काराकोरम पर स्थित है आपका K2 godwin austen. और जो कंचनजंगा है गाइस वो है हिमालय पर्वत की जो बृहद हिमालय ना उस पर स्थित है। ठीक है, और जो माउंट एवरेस्ट है वो भी बृहद हिमालय पर ही स्थित है। अब इस मैप पर देखिए जो आपकी K2 है godwin austen है वो आपकी ट्रांस हिमालय पर है। ठीक है, कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में ट्रांस हिमालय पर है। और जो Kanchenjunga है वो आपकी यहाँ पर सिक्किम में बृहद हिमालय पर है। और जो आपका माउंट एवरेस्ट है वो भी नेपाल और चाइना की बाउंड्री पर जो है वो भी बृहद हिमालय पर ही है। इस मैप पर आप देख सकते हो ये है K2, सॉरी ये है K2 और है कंचनजंगा। ओके, अब आपको कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन है? तो godwin austen है। गाइस godwin austen की जो हाइट है वो 8611 मीटर है। कितनी? 8611 मीटर है और भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। और जो अगर आपसे ऐसा पूछा जाए कि भारत की हिमालय पर स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो वो है कंचनजंगा। कंचनजंगा की जो हाइट है वो आठ हज़ार पाँच सौ छियासी, eight thousand five hundred eighty six metre है। ठीक है, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो godwin austen, क्योंकि आपको पता है कि godwin austen जो हिमालय पर स्थित नहीं है बल्कि ट्रांस हिमालय में काराकोरम पर्वत श्रृंखला पर जो है स्थित है। और अगर आपसे ऐसा पूछा जाए कि हिमालय पर स्थित भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, तो कंचनजंगा है। गाइस माउंट एवरेस्ट नहीं है। माउंट एवरेस्ट आपका ये जो नेपाल है ना, नेपाल और चाइना की बाउंड्री पर जो है आता है। ठीक है, तो गाइस I hope आप लोग समझ गए होंगे कि भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है। दोनों है कंचनजंगा और K2, बट जो अलग-अलग बेस से जो है भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। तो कंचनजंगा जो है भारत की सबसे बड़ी या सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और कंचनजंगा जो है हिमालय पर स्थित भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। तो चलिए अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन था आपका हिमालय पर स्थित भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, तो क्या कौन है? कंचनजंगा है। ठीक है, माउंट एवरेस्ट नहीं है, माउंट एवरेस्ट आपका नेपाल में पड़ता है, मकालू आपका नेपाल में पड़ता है, K2, K2 भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है लेकिन ये जो है हिमालय पर स्थित नहीं है। ओके गाइस, तो इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।